Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइज आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे sleeves या plazo के बॉटम का बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत डिज़ाइन। तो चलिए फिर हम लोग जो है वो शुरू करते हैं। I hope कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो जी देखिए, यहाँ पर मैंने जो है चार इंच लंबी एक पट्टी ले ली है और इसकी चौड़ाई जो है वो पंद्रह इंच है। और अब देखिए मैं ऐसे ये सीधी सीधी लाइन लगा रही हूँ क्योंकि यहाँ पर मैं टक्स बनाऊंगी स्ट्रेट वाले हमारे। मैंने ना अपने इंची टेप की जितनी चौड़ाई है उतनी रखी है, आप इससे ज़्यादा इससे कम अगर आप लोगों को घने टक्स बनाने हैं तो आप इससे कम ले लें और अगर आप लोगों को जो है दूरी पर बनानी है तो आप इससे ज़्यादा जो है चौड़ाई ले लें। अब देखिए पूरी पट्टी पर मैंने ऐसे ही निशान लगा दिए हैं। अब इसको हमने सिंपली इस तरह से ऐसे फोल्ड करना है और इस पर जो है हम सिलाई लगाते जाएंगे। सिलाई छोटी और फिनिशिंग के साथ लगाएं, जितनी फिनिशिंग के साथ आपकी सिलाई होगी उतने ही सुंदर आपके टक्स डलेंगे और उतना ही सुंदर जो है आपका डिज़ाइन दिखेगा। तो देखिए एक मैंने आपको डाल के दिखाया है, एक और जो है मैं आप लोगों को डाल कर दिखाती हूँ। सिंपली हमने जो है इसको फोल्ड करना है। सबसे ज़्यादा आसान होता है स्ट्रेट टच जो है टक्स बनाना। अगर आप लोगों को टक्स बनाने नहीं आते हैं तो आप लोग स्क्वायर या फिर जो हमारा बर्फी वाला शेप होता है उसको छोड़कर सबसे पहले जो है स्ट्रेट टक्स बनाना सीखिए, तब आप लोगों को जो है बहुत अच्छे से आ जाएगा। तो देखिए अब इसी तरह से जो है मैंने पूरे पर बना लिया है। अब ये मैंने जो है गोल्डन कलर का एक रिबन लिया है पतला वाला, आप चाहें तो गोटा पट्टी वाली लेस भी लगा सकते हैं, उसको मैं इस तरह से ऐसे यहाँ पर जो है लगाऊंगी। तो देखिए हमने इस तरह से ऐसे इसको रखना है और जो ये रिबन है हल्का सा चौड़ा है तो मैं दोनों साइड से जो है इस पर सिलाई लगाऊंगी। अब देखिए जो एक्स्ट्रा है उसको हम कट कर लेंगे और अब दूसरी साइड से भी हम इसी तरह से ऐसे ही सिलाई लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए जो भी एक्स्ट्रा थ्रेड वगैरह हो उसको कट करते जाया कीजिए। अब देखिए एक बॉक्स छोड़कर मैं जो है दूसरे बॉक्स पर ये जो रिबन है उसको लगा रही हूँ। आप चाहें तो दोनों, मतलब अगर आप लोगों को ज़्यादा मतलब चाहिए हो तो आप दोनों में भी लगा सकते हैं, बट मैं एक छोड़कर एक में लगा रही हूँ। ये देखिए इस तरह से। तो जी अब इसी तरह से जो है मैं पूरे पैच पर इसको लगा लूँगी। ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ जो है हमारा बनकर तैयार हो रहा है। अब हमने ये लेस लेनी है, चौड़ी वाली जो लेस थी उसको कट कर कर मैंने ये लेस बनाई है। जो हमारा पैच है उसको सीधा रखना है और लेस को हमने उल्टा रखना है इस तरह से। और यहाँ पर जो है हम इसके बिल्कुल किनारे पर ऐसे जो है सिलाई लगाते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से। अब एक साइड से हमने इस पर सिलाई लगा ली है, अब दूसरी साइड पर भी जो है हम इसी तरह से ऐसे लेस लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और अब हमने इसको जो है पीछे की साइड इस तरह से ऐसे पलट देना है तो हमारी जो लेस है वो सीधी हो जाएगी। और यहाँ पर जो है बिल्कुल किनारे पर जो है हमने ऐसे सिलाई लगानी है। सिलाई छोटी और फिनिशिंग के साथ लगाएं, जितनी फिनिशिंग से सिलाई होगी उतना ही सुंदर जो है आपका डिज़ाइन दिखेगा। तो देखिए मैंने अपनी नेल्स की हेल्प से पहले इसको अच्छे से बैठाया है और फिर पूरे पर ऐसे सिलाई लगा दी है। अब जो हमारा दूसरा वाला साइड है वहाँ पर भी मैं सेम इसी तरह से ऐसे ही सिलाई लगा दूंगी।
ये देखिए इस तरह से। तो जी ये हमारा जो है दोनों साइड से सिलाई लग गई है। अब हमने ना एक चौड़ी पट्टी लेनी है, इसकी चौड़ाई मैंने चार इंच रखी है और एक साइड से देखिए मैंने इसको फोल्ड कर लिया है इस तरह से। और अब इसको मैं उल्टा इस तरह से ऐसे इस पर रखूँगी जो हमारा पैच था और उस पर भी जो है मैं सिलाई लगा लूँगी। एक साइड से फोल्ड मैंने इसलिए किया है ताकि मैं इसको ऐसे डबल करके सिल सकूँ, ताकि हमारी जो बैक साइड है वो अच्छे से फिनिशिंग आए और ना थोड़ा भारी हो जाए, जो हमारा मतलब बॉटम है वो हल्का सा भारी हो जाए डबल फैब्रिक करने से, इसलिए। तो देखिए हमने इस साइड पे भी सिलाई लगा ली है और अब इसको भी जो है हम पलट देंगे। ये देखिए इसको हम इस तरह से ऐसे खोलेंगे और अब देखिए जिस साइड से मैंने ये ऐसे फोल्ड कर रखा है उस साइड से हम बिल्कुल किनारे पर इस तरह से ऐसे रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाते जाएंगे। तो इस साइड इस तरह से सिलने से ना हमारा जो बैक साइड है वो भी बहुत अच्छे से फिनिशिंग से सिला जाएगा। ये देखिए बिल्कुल किनारे पर आपने सिलाई लगानी है ताकि जो फ्रंट साइड है वो भी हमारा फिनिशिंग के साथ दिखे। ये देखिए इस तरह से। तो जी देखिए पूरे पर मैंने सिलाई लगा दी है। अब देख सकते हैं बैक साइड से और ये हमारा फ्रंट साइड से कितनी फिनिशिंग के साथ दिख रहा है। जो भी थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा है उसको कट कर कर जो है मैं निकाल दूंगी। और अब मैंने एक लेस और लगानी है इस पर। तो देखिए इसको मैं बिल्कुल बीचों बीच इसके इस तरह से ऐसे जो हमारा डिज़ाइन है उसको ऊपर कर कर रख रही हूँ, उल्टी रखी है मैंने ये लेस, ये देखिए, और इस तरह से ऐसे इसको सिल दूंगी। फ्रंट साइड से पैच रखा है और लेस को मैंने उल्टा रखा है, देख सकते हैं आप लोग। और अब इसको मैं पलट कर इस तरह से ऐसे कर दूंगी तो ये हमारी सीधी हो जाएगी। और मतलब एक तरह से जैसे हमारी चोर सिलाई होती है ना, उस तरह से ये सिलाई हो जाती है, तो बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है इस तरह से सिलने से। तो जी देखिए सिलाई हो गई है और फिनिशिंग देखिए आप लोग कितनी अच्छे से आई है। जो भी थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा है या फिर धागे वगैरह जो भी निकल जाते हैं उनको आप साथ के साथ कट कर दिया कीजिए, इससे ना काम में हमारी बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है। तो देखिए दोनों साइड से मैंने इसको कट कर दिया है और हमारा जो पैच है वो आप लोग देख सकते हैं फ्रंट साइड से भी कितनी फिनिशिंग के साथ है और बैक साइड से भी। यहाँ पर हम चाहें तो तुरपाई भी कर सकते हैं या इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं। अब मैंने ये sleeves रखी हैं जहाँ पर मैंने ये पैच लगाना है। अब मैं sleeves सीधी रखूँगी और उल्टा पैच रखूँगी इस तरह से, ये देखिए इस तरह से। और अब यहाँ पर जो है हमने सिंपली एक सिलाई लगानी है, ये देखिए इस तरह से। और अब इसको भी जो है हम पलट कर पीछे कर देंगे और ऊपर की साइड हमने बिल्कुल फिनिशिंग से जो है सिलाई लगानी है। तो जी पूरे पर जो है हम इसी तरह से ऐसे ही सिलाई लगा देंगे। ये देखिए अब जो भी एक्स्ट्रा है उसको कट कर देंगे और फिनिशिंग आप लोग देख सकते हैं कि कितनी अच्छी आई है। अब हमने इसको क्या करना है, इसको हम इस तरह से ऐसे डबल फोल्ड करेंगे और अब ये हमारी जो है लास्ट सिलाई लग रही है। तो जी इस तरह से जो है हमने फिटिंग की यहाँ पर सिलाई लगा देनी है और उसके बाद जो है मैं इसको सीधा करके आप लोगों को दिखाती हूँ।
ये देखिए, तो जी आप लोग देख सकते हैं कि कितनी फिनिशिंग के साथ जो है हमारा बॉटम का डिज़ाइन बनकर तैयार हुआ है। आप इसे अपनी sleeves पर बनाएं, अपने plazo के बॉटम पर बनाएं या अपने दामन पर बनाएं, कहीं पर भी बनाएंगे बहुत ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो जी यही था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। और मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना मत भूलना। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Neha fashionholic dot zero nine. तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट।